मात दें, मतलब गर्मी को मात दें। गर्मी को किस तरीके से मात दें? जैसे अभी देखो आप नहा के निकल रहे हो, शरीर में पसीना आ रहा है ना, खाली खाली बैठे हो, खाली खड़े हो तो भी शरीर में पसीना आ रहा है। तो ये जो एक्स्ट्रा जो पसीना है ना, ये हमारी मौत का कारण भी बन सकता है। जो फालतू का पसीना जो आ रहा है वो हमारी, बोलो, मौत का कारण भी बन सकता है। अगर किसी भाई को ज़्यादा पसीना आ रहा है गर्मी के दौरान, अगर आप काम कर रहे हो नीचे साइड के ऊपर और ज़्यादा पसीना आ रहा है, तो तुरंत ठंडी छाया की शेड में चले जाओ, जहाँ पे छाया हो वहाँ जाके थोड़ा रेस्ट करो। अगर गर्मी के अंदर क्या होता है, कई बार चक्कर भी आते हैं, अगर चक्कर आ रहे हैं तो क्या करना है, ये घबराना नहीं है, शर्माना नहीं है कि मेरे को चक्कर आ रहे हैं, मैं किसी को बताऊंगा तो कोई हंसेगा, खिल्ली उड़ाएगा, ऐसे कुछ नहीं करना है। मान लीजिए मेरे को चक्कर आ रहे हैं तो मैंने ये जो भाई मेरे सबसे पास में उनको बताना है, भाई मेरे को चक्कर आ रहे हैं, मेरे को चक्कर आ रहे हैं या मेरे को सिर घूम रहा है मेरा, इस तरीके से बताना है। अगर आपको इन्होंने बता दिया कि मेरे को ऐसा कुछ हो रहा है तो उसको हंसी मजाक में नहीं उड़ाना है कि यार इसको हंसी मजाक में, आप उधर छाया में बैठो, आपके ऊपर धूप पड़ रही है, जो जो जिनके ऊपर धूप पड़ रही है तो छाया में आ जाओ, क्योंकि धीरे धीरे सूर्य हमारे ऊपर आने वाले हैं ज़रा और गर्मी बढ़ेगी ऐसे में। अभी जो गर्मी का स्तर है ना, हमारा जो शरीर है उसको जो नॉर्मल कंडीशन में सैंतीस डिग्री का टेम्परेचर चाहिए। कितने का चाहिए? सैंतीस डिग्री। सैंतीस डिग्री जब बुखार के अंदर नापते हैं उस रिएक्टर उसमें, जब थर्मामीटर पे नापते हैं तो सौ डिग्री दिखाता है। कितना दिखाता है? फ़ारेनहाइट में दिखाता है। थर्टी सेवन जो होता है सेल्सियस में दिखाता है। हमारा शरीर थर्टी सेवन के लिए परफेक्ट है। जित अगर थर्टी सेवन टेम्परेचर रहेगा तो हमारा शरीर ठीक रहेगा। जैसे इसके ऊपर जाता है तो हमारा शरीर पसीना निकलने लग जाता है। मान लीजिए ऊपर हमारे इन्वायरमेंट में गर्मी हो गई, अभी जो टेम्परेचर चल रहा है चालीस का चल रहा है, तो हमारे शरीर से कितने कितना ज़्यादा हो गया? तीन ज़्यादा हो गया। सैंतीस हमको चाहिए, कितना ज़्यादा हो गया? तीन ज़्यादा हो गया। <clears throat> अब जब तीन ज़्यादा होएगा ना तो हमारे शरीर में खलबली मचेगी, पसीना निकलेगा, शरीर अपने आप को ठंडा करेगा। ऊपर वाले ने जो हमारे शरीर का जो जो बनाया है ना कलाकारी, वो कैसे बनाई है, ठंड में जाओगे तो हमारे जो रोए हैं ना वो ऐसे सिकुड़ जाएंगे, देखा आपने, और गर्मी में जाएंगे तो ऐसे फैल जाएंगे। जब भी हम कभी गर्मी में जाते हैं ऑटोमेटिकली शरीर पसीना निकाल देता है। क्यों? <clears throat> हम तो नहीं बोलते शरीर को पसीना निकालने के लिए, कौन बोलता है? वो ऊपर वाले ने हमारा जो शरीर का जो साइंस बनाई है ना वो ऐसी बनाई है कि जब भी कभी सैंतीस डिग्री के ऊपर आप जाओगे शरीर ऑटोमेटिक पसीना छोड़ेगा। वो घबराने की बात नहीं है, लेकिन पसीना किसी को ज़्यादा निकल रहा है तो घबराने की बात है। अगर इसी दौरान अगर आपको पसीना निकल गया और लूज मोशन लग गए, जो टट्टी लग जाती है, ऐसी टट्टी लग गई या उल्टियाँ होनी शुरू होगी तो खतरनाक काम है। तो क्या है काम? खतरनाक है। अगर गर्मी में किसी के साथ भी ऐसा होता है, ये आपको उल्टी लग गई या आपको दस्त लग गए, उसके केस में तुरंत रिपोर्ट करनी है डॉक्टर साहब को, तुरंत आना है डॉक्टर साहब को बताना है सर ऐसे ऐसे मेरे को दिक्कत हो रही है, तुरंत दवाई लीजिए और कोशिश कीजिए कि देसी दवाई खाएं हम लोग। अंग्रेजी जो दवाई है वो और ज़्यादा हीट करती है शरीर को, हम लोग देसी दवाई खानी है। देसी दवाइयों में क्या है, जैसे नींबू पानी पी लिया, नींबू सबके पास अवेलेबल है। अपना जो एक पानी की बोतल अपने पास में हमेशा रखो, छोटी छोटी बोतलें अपने पास आती हैं, एक छोटी बोतल जेब में रखो। हर एक घंटे में आपको अलार्म भर के पीना ज़रूर। लेकिन आप लोग ये एक घंटे वाला किसके लिए है? जो साइट के काम नहीं कर रहा है, जो अंदर ऑफिस में बैठा है आराम से, उसके लिए भैया ये आपको कितनी देर में पानी पीना है? जो साहब ने इधर पता है, पंद्रह मिनट में आपको दो सिप तीन सिप पानी पीना है। आजकल जो अच्छे अच्छे स्कूल है ना, उन स्कूलों के अंदर ना घंटी बज गई है। जैसे ही एक घंटा होता है घंटी बजाते हैं वो लोग, ton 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 ton. क्यों? पानी पियो भाई, पानी ब्रेक, क्या बोलते हैं उसको? पानी ब्रेक। जब भी कभी आपको गर्मी लगे, अभी जैसे गर्मी इतनी बढ़ रखी है, आप जो भाई धूप में बैठे हो ना वापस इधर आ जाओ यार, धूप ज़्यादा है, गर्मी लग रही है, आपको फील हो रही है कि नहीं हो रही है, है ना? अभी जो मौसम है ना थोड़ा घबराने का है भैया, थोड़ा घबराने का मौसम है, गर्मी ज़्यादा है। देखो आपको दिख रहा होगा लेबर भी थोड़ा कम हो गई है इधर ना, काफ़ी सारे लोग जो हैं वो घर पे चले गए हैं, कुछ कटिंग वटिंग पे लग गए हैं। अभी होली थी, फिर ईद आई, बहुत सारी छुट्टियाँ भी हुई, उसके बाद में घर पे भी काम मिल रहे हैं तो वहाँ चले गए हैं लोग ज़्यादा। लेकिन गर्मी में आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, नींबू पानी आपको ज़रूर रखना है अपने पास में। अगर एक नींबू दो नींबू जेब में डाल के रखो, अब बाहर से लोगे तो पाँच दस रुपये के दो नींबू आ जाएंगे आराम से, लेके रखो। जैसे आप लंच करने के लिए बैठो, लंच के साथ में एक बोतल छोटी, उसमें एक नींबू निचोड़ा, ऐसे ऐसे किया, थोड़ा सा नमक डाला, उसको पी लिया ऐसे ही। कोई कलाकारी है इसमें? <coughs> कोई रॉकेट साइंस है? है? कुछ भी नहीं है ना, सिर्फ एक नींबू और एक पानी, ये करना है। ठंडा पानी, ठंडा पानी, ठंडा पानी नहीं पीना यार, आपके शरीर को नॉर्मल पानी पीना है, नॉर्मल पानी, ठंडा पानी। ठंडा पानी का मतलब क्या है कि आप बर्फ़ डाल के पियेंगे ना, वो और ज़्यादा गर्मी करेगा। हमारे शरीर का रिएक्शन किस तरीके से काम करता है, ठंड में गर्म फील करता है एकदम से। अगर ठंडा पानी पियोगे शरीर अंदर से गर्मी मारेगा बाहर निकाल के, और आपको तुरंत पसीना आएगा निकल के। पी के देखा है ना, ठंडी कोल्ड ड्रिंक, ठंडा पानी, बर्फ़ का पानी पीते हैं तो एकदम से और ज़्यादा पसीना आता है, क्योंकि शरीर अंदर से गर्म हो जाता है। तो आपको नॉर्मल पानी पीना है। नॉर्मल पानी कौन सा, जो धूप में रख के मत पीना, उसको चार्ज हो जाएगा पानी तुम्हारा। धूप में रख के नहीं पीना, अपनी जेब में डाल के रखो या ऐसी जगह रखो जो छाया में हो, जहाँ पे आप काम कर रहे हो वहाँ पे आसपास में शेड हो, वहाँ पे आप रखो। हाँ, शरीर को ठंडा रखने के लिए पाँच लीटर पानी पीना है। ये पाँच लीटर भी थंब रूल नहीं है कि पाँच लीटर ही पीना है। अगर मेरे जैसा इंसान है तो उसको ज़्यादा पानी पीना पड़ेगा, क्योंकि जितना आदमी के अंदर वजन होता है उसका सत्तर परसेंट जो वजन होता है वो पानी का वजन होता है। वो किसी में सौ किलो वजन है, सत्तर परसेंट पानी है। बाद में जब हम जब हिंदू धर्म के अनुसार जब मुर्दे को जलाते हैं तो बचता क्या है? हड्डियाँ बचती है ना, बाकी कहाँ चला गया? सब उड़ गया, उड़ गया ना सबका सब। तो क्या होता है सबसे ज़्यादा पानी। पानी इतना इंपॉर्टेंट है। पानी अगर नहीं पियोगे तो आपको सोचने समझने की शक्ति भी काम करना बंद कर सकती है। कैसे काम कर देगी? चक्कर आएंगे, उल्टी आएगी, या आपको ना ऐसे ही उल्टी सीधी बात करोगे आप बात करते करते ना। अब जैसे कोई आदमी नॉर्मल बात कर रहा है, मैं आपको बता पा रहा हूँ ये चीज़ें, मैं कुछ उल्टी बातें बताऊँगा। अभी मैं यहाँ पे हूँ, थोड़ी देर बाद में मैं अपने गाँव पहुँच जाऊँगा। अरे यार मेरे गाँव में एक नीम का पेड़ है, उसके बाद नीम का पेड़ छूटेगा, फिर शीशम का पेड़ आ जाएगा सीधा। मतलब जब भी कभी कोई आदमी आपके साथ बैठ के उल्टी सीधी बातें करने लगे, है ना, जी घबराने लगे, जी घबराना समझते हैं ना, जी घबराने लगे, चक्कर आने लगे, आंखों के आगे अंधेरा आने लगे, तो समझ जाओ कि आपको Dehydration हो गया है। क्या हो गया है?
Dehydration का मतलब क्या है? शरीर में पानी की कमी हो गई है। क्या हो गया है? अगर शरीर में पानी की कमी हो गई है तो ऐसे नहीं है कि ले भाई खोल मुंह और दो लीटर की बोतल डाल दी उसके अंदर, ऐसा नहीं करना है। अगर किसी के अंदर शरीर के अंदर पानी की कमी हो गई है तो आपको घबराना नहीं है, उसको छाया में लेके जाना है। एक आदमी, आप आ जाओ जरा मेरे पास में। मान लीजिए इनको, भगवान ना करे कभी भी इनको पानी की कमी हो, लेकिन मान लीजिए इनको कमी हो गई और ये शिकायत कर रहे हैं कि जी मेरे को चक्कर आ रहे हैं साहब। क्या कर रहे हैं ये? शिकायत कर रहे हैं कि सर मेरे को चक्कर आ रहे हैं। तो क्या करना है? लेट आ जाओ आप, लेट जाओ आप, लेट जाइए आराम से। लेट गए, सबसे पहले इनके जूते खोलने हैं। क्या करना है? क्योंकि जूते अभी गर्मी में गर्म, काला रंग का जूता है, जूता भी गर्मी पकड़ता है, हीट फेंकता है ना काला, गर्मी होती है नहीं होती है, गर्म होता है ना जूता। पहले सबसे पहले जूता खोलना है, मोजे उतारने हैं, थोड़ा ठंडा करना है, उसके बाद ये कपड़े उतार देने, इनके शर्ट भी खोल दो, बटन खोल दो, बटन शर्ट खोल दो, ये भी खोल सकते हो, चड्डी छोड़ के सब निकाल सकते हो। क्या? हाँ, ये कच्चा छोड़ के सब निकाल सकते हो। क्यों करते हैं ऐसा हम लोग? ताकि खुली हवा लगे। जब जैसे ही हम गर्मी लग रही है ना, सारे के सारे शरीर के रोम हमारे खुल जाते हैं, ऑक्सीजन लेने के लिए सोचते हैं। देखा, ऐसे आप कर सकते हो। ये क्यों छोड़ी? क्योंकि इज्जत का सवाल है ना भाई, डिग्निटी मेंटेन रहनी चाहिए, ऐसी वैसी जगह टच नहीं करना है, है ना। जैसे खोलते हुए आपने छेड़ दिया इसको, आगे पीछे हाथ लगा दिया, ऐसा नहीं करना है भैया, डिग्निटी मेंटेन करनी है कपड़ा निकालते हुए भी, ऐसा नहीं करना है। ये खोल दिया कपड़े, अभी आपको ठंडी हवा लग रही है भाई, जो पसीना आ रहा था उसमें रिलैक्स हुआ कुछ। ये हुआ पहला स्टेप। ये हुआ कौन सा स्टेप? पहला स्टेप। दूसरा स्टेप क्या होगा? अगर हमारे पास कोई चीज़ है इनके पैरों में रखने के लिए, तो हमने इनके पैर यूं करने हैं सीधे और यूं कर देने हैं ऊपर। क्या कर देना है? ऊपर कर देने। ऊपर करने से क्या होगा? ऊपर करने से दो फायदे होंगे। पहली बात, जो हमारे खून का जो दौरा रहता है ना, वो ऐसे होता है ऊपर से नीचे तक, ऊपर से नीचे जाता है, फिर वापस ऊपर मारता है, फिर नीचे जाता है, फिर ऊपर मारता है। हमारे जो मेन इंटरनल ऑर्गन है, जो हमारे शरीर के लिए बहुत ज़्यादा काम के हैं, एक है हमारा दिमाग, दूसरा है हमारा दिल। बोलो मेरे साथ, एक है हमारा, दूसरा है हमारा दिल। ये दोनों चीज़ अगर आपकी चल रही है ना, तो आपको कोई नहीं मार सकता, कोई भी नहीं मार सकता आपको। ये दोनों चीज़ अगर चल रही है। ये हम क्या कर रहे हैं, ऊपर करो पैर, ये हम क्या कर रहे हैं, इनके खून का स्लो, जब जब आदमी को जब चक्कर आते हैं, Dehydration होती है ना, तो उनका जो खून का दौरा है ना, स्लो हो जाता है। क्या हो जाता है? कम हो जाता है, धीरे हो जाता है, पल्स भी नहीं मिलेगी, बीट भी नहीं मिलेगी, डॉक्टर भी चेक करेगा नहीं मिलेगा। अब क्या करना है, ऐसे जब किया तो खून का दौरा वापस आएगा ऐसे घूम के यूं, और यहाँ पे दिल पे पहुंचेगा और यहाँ पे पहुंचेगा दिमाग के ऊपर। अब क्या होगा, इनको जो चक्कर आ रहे हैं ना, वो बंद हो जाएंगे आने। आप करके देखना, घर पे भी किसी को अगर चक्कर आ रहे हैं, बाबू समझ में आ रही है बात, है ना, अरे यार इनको कपड़े निकल रखे और तुम हंस रहे हो यार, थोड़ा दिमाग की बात है बेटा, ध्यान से ध्यान दो, बहुत ज़रूरी है चीज़ें ये। अगर कभी भी किसी को चक्कर आना है, घबराना नहीं है, घबराहट हो रही है ऐसे कर दो, कपड़े खोलो, ये छोड़ दो, या फिर अगर वो बोले कि नहीं सर मेरी पैंट भी छोड़नी है मेरे को, पैंट भी छोड़ दो, कोई बात नहीं है, पैंट थोड़ी ऊपर कर दो, ऐसे थोड़ी इसको हवा लगे और ऊपर कर दो। ऊपर करोगे तो क्या होगा, खून का दौरा कहाँ जाएगा, खून का दौरा दिमाग में और दिल में। ये दो चीज़ ऐसी हैं, आदमी अगर जिंदा रहना चाहता है दो चीज़ बचानी पड़ेगी। क्यों? क्योंकि दिमाग से सोचने की शक्ति आती है। दिमाग क्या काम करता है, सारे शरीर को रेगुलेट करता है। दिमाग दिल को बोलता है भाई तू सारी जगह पे खून की सप्लाई पहुंचा। अगर दिमाग में कुछ दिक्कत होगी तो कहीं ना कहीं कोई सा अंग, आप नीचे कर दीजिए फिर, आप, आप कपड़े पहन लीजिए वापस बेशक। देखिए अगर दिमाग के पास खून नहीं पहुंचेगा ना तो आपको कमांड नहीं दे पाएगा वो, भैया प्यास लगी है, भूख लगी है, खाना खाना है, काम करना है, बोलना है। अभी जो मैं बोल रहा हूँ कहाँ से आ रहा है, मैं कुछ लिखा पढ़ा थोड़ा ही बोल रहा हूँ, सब कुछ दिमाग से आ रहा है ना। दिमाग से क्यों आ रहा है? क्योंकि हमने कभी ना कभी पढ़ा होगा, इस चीज़ को महसूस किया होगा, तभी तो आ रहा है ना दिमाग से। ये दिमाग बोल रहा है। अगर दिमाग काम करना बंद कर देगा तो दिमाग कैसे है? एक आपने वो बटन देखे, बटन बिजली का बटन लगे होते दस बारह, एक से बिजली ऑन हो गई, फिर पंखा चल गया, फिर फैन कूलर चालू हो गया, चार्जिंग लग गई, ऐसा होता है ना। ऐसे हमारा दिमाग स्विच बोर्ड है। क्या है हमारा दिमाग? क्या है हमारा दिमाग? स्विच बोर्ड है। स्विच बोर्ड क्या करेगा, कोई भी सप्लाई बंद कर देगा। मान लीजिए पंखा चलना बंद हो गया अचानक से, मान लीजिए आपका फ़ोन जो चार्ज होना बंद हो गया, तो हमारा दिमाग ऐसे काम करता है। हो सकता है आपका हाथ उठना बंद हो जाए, हो सकता है आपका पैर चलना बंद हो जाए, हो सकता है आपका खाना कहीं से हजम होना बंद हो जाए, हो सकता है आपका दिल रुकना बंद हो जाए, दिल का ही धड़कना बंद हो जाए। ये दिमाग का काम है। क्या समझे? दिमाग का काम क्या है? दिमाग का काम क्या है? बोलने की शक्ति देना, दिल की धड़कन को चलाते रहना, खून का दौरा ऊपर नीचे चलाते रहना। ये किसका काम है? दिमाग का काम। दिल का काम क्या है? दिल का काम ये है सारा का सारा अच्छा ऑक्सीजन लेना, अच्छा खून लेना, सारे शरीर को पहुंचाना। क्या काम है? शरीर को खून पहुंचाना सब जगह जहाँ पे उसको ज़रूरत है। अगर आप ऐसे पकड़ो, अपना हाथ करो ऐसे, ऊपर करो हाथ, ऐसे पकड़ लो यूं हाथ, जोर के पकड़ो, कस के, कस, नीचे करो हाथ, पकड़ के रखो कस के। अब हाथ का रंग देखो कैसा हो गया है। पहले कैसा था हाथ का रंग? है नहीं, सफ़ेद हो गया, क्योंकि खून की सप्लाई बंद होगी। अब एकदम से छोड़ो इसको, आह कैसा मारा खून ने दौरा, एकदम दर्द हुआ हाथ में। जब आपने बंद करके रखा हुआ तब नहीं पता लगा ना, लेकिन जैसे ही इसको छोड़ा है तो खून एकदम से ऐसे भाग के मारा है ना खून। ये हमारा किसका काम है? दिल का यही काम है, सबको खून पहुंचाना है, सारे इंटरनल ऑर्गन को खून पहुंचाना है। अभी पहुंचा है, समझ में आया ना? आया समझ में? ये काम है दिल का। ये दिल जो है ना वो पंप मारता है, ऐसे पंप मारता है, धड़क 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 धड़क। वो धड़क धड़क करके क्या करता है, खून को सब जगह पहुंचाता है। इधर भी खून है, इधर भी अगर खून नहीं मिलेगा ना तो ये चलना बंद कर देगी उंगली।
है ना? ये हाथ रुकना बंद हो जाएंगे, आंखें पलकना बंद हो जाएंगी, सारी चीज़ बंद हो जाएंगी। तो दो ऑर्गन जरूरी हैं हमारे शरीर को जिंदा रखने के लिए। नंबर वन हमारा दिल, नंबर दो हमारा दिमाग। इसको उल्टा बोलो, सबसे पहले कौन सा है? दिमाग। अगर किसी का दिमाग बंद हो गया ना तो शरीर में कोई भी अंग काम करना बंद कर देगा, फिर दिक्कत हो जाएगी। फिर उसको डॉक्टर के पास लेके जाओगे, वो ब्रेन डेड हो जाएगा। क्या बोलेंगे? ब्रेन डेड का मतलब आदमी मर गया है, कोमा में चला गया। फिल्मों में दिखाते हैं ना, कोमा में चला गया, इसका मतलब दिमाग ने काम करना बंद कर दिया है। और दिल अगर डेड हो जाए तो क्या होगा? तो फिर तो खत्म ही है आदमी, है ना। अब दिल ही नहीं रहा किसी के पास तो फिर क्या होगा यार, क्योंकि खून पहुंचेगा ही नहीं। खून पहुंचेगा नहीं तो हाथ चलेंगे ना पैर चलेंगे ना शरीर चलेगा। समझ गए आ गई बात? अगर किसी को चक्कर आए तो बोलो मेरे साथ क्या करना है। सबसे पहले कपड़े खोलने हैं, जूते खोलने हैं और पैरों को क्यों उठाना है पैरों को ऊपर? ताकि इंसान के दो ऑर्गन हैं, एक दिमाग और एक दिल, दोनों को सही रखना है। क्या करना है? दोनों को सही रखना है। हर पंद्रह मिनट में क्या पीना है? पानी पीना है। और हर अपने जेब में कोशिश करके एक या दो नींबू जरूर रखो। नींबू के अंदर विटामिन सी होता है जो हमारे शरीर को चार्ज कर देता है। हमारे अंदर देखो, जब भी कभी आदमी को पसीना आता है ना तो उसके शरीर का फ्लूइड लो हो जाता है। फ्लूइड मतलब उसके शरीर के अंदर जो इंपॉर्टेंट जो विटामिन है ना, कई बार आपने देखा है आपको दस्त लग गए, चार बार दस्त कर लो, उसके बाद जब उठ के चलोगे ना ऐसे तो आँख में अंधेरी आना, चक्कर आना, ऐसा कमजोरी सी फील होगी। क्यों? शरीर का एक्स्ट्रा पानी निकल गया। भगवान ने जो शरीर का जो जुगाड़ बनाया है ना, सिस्टम जो बनाया है, वो इतना सा हम खाते हैं, इतना सा ही निकल जाता है बाहर, ऐसे ही करते हैं ना। लेकिन जब ज़्यादा निकल जाता है तो आदमी को चक्कर आता है, दिमाग खराब होता है, उल्टी आती है, उल्टी सीधी बात करता है इंसान, समझ रहे हो? उल्टी सीधी बात कैसे करता है? अभी नीम की बात कर रहा था, फिर शीशम पे पहुंच जाएगा सीधा, उसका दिमाग काम नहीं करता है। ये किस क्यों होता है? पानी की कमी की वजह से। पानी की कमी को कैसे पूरा करेंगे? पानी पी के। हर पंद्रह मिनट पानी पीना है, पानी को ठंडी जगह पर रखना है, छोटी बोतल एक जेब में डाल के रखनी है हमेशा। अगर किसी को बीपी की, किसी को ब्लड की अगर कोई शिकायत है या शुगर की शिकायत है, अपनी जेब में एक गोली रखनी है हमेशा। अगर बीपी का प्रॉब्लम है किसी को, एक गोली अपने पास रखनी है। जैसे ही बीपी बढ़ता लगे तुरंत ले लो। बढ़े हुए बीपी का इलाज है, लो हुए बीपी का इलाज नहीं है। और गर्मी में क्या होता है? बीपी लो। क्या होता है गर्मी में? बीपी लो। तो ध्यान रखना है हमेशा। बीपी को वापस ठीक करने के लिए नमक नींबू पानी क्यों बता रहे हैं? ताकि ब्लड सर्कुलेशन ठीक रहे, अच्छा रहे। आगे मेरी बात समझ में? चलो ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा, थैंक यू सो मच. ठीक है जी।